आज हम बात करने वाले एसेंट्री सिटी के बारे में और एसेंट्री सिटी रेश्यू के बारे में उसको समझने के लिए मैंने एक जर्नल बेरिंग का डाइग्राम बनाया हुआ है विद किलियर एंज बाहर बेरिंग है अंदर साप्थ है और उन दोनों के बीच में लुब्रिकेंट भरा हुआ है इसमें होता क्या है स्टार्टिंग में साप्थ स्टेशनरी कंडिशन में होता है उस कंडिशन में क्या होता है मैटल टू मैटल कॉन्टेक्ट रहता है यानि कि साप्थ की आवडर बढ़ना भी स्टार्ट हो जाता है। तो यह जोरitary कoria पेatmospheric पे जिसे ? के जैसे सब्सक्राइब बढ़ते है। उसका क्प्राइब ना भी श्टार्ट हो जाता है और होता क्या है ? जैसे जैस जैसेऊ इस भीचिय तो यह okay है? यह sticky film में convert हो जाता है sticky film में convert होने की बज़े से जैसे यह wider range से narrow range में आता है तो इसका pressure बढ़ता जाता है जैसे इस वीड बढ़ती है तो यह soft क्या होती है उस बज़े से pressure generate होने की बज़े से lift करना start कर देती है और soft के center और बेरिंग के center के बीच की जो दूरी रहती है वो eccentric city कहलाती है तो आज हम formula calculate करने वाले eccentric city को calculate करने के लिए यहाँ पर मैंने लिखा हुआ है bearing के center O और soft के center के बीच की दूरी है eccentric city e-s-o की है open से peripheral तक radius है soft की और यह minimal thickness है कि soft जब maximum speed में घूम रहा होता है या फिर जिसी speed में हम rotate करवाना चाहते है उससे साब से यह thickness of minimum film बढ़ती है घटती है यदि हम example लें जैसे जैसे हम soft की speed बढ़ाएंगे उस बज़े से क्या होगा pressure जादा है double up होगा उस बज़े से क्या होगा minimum film thickness की जो height रहेगी और thickness रहेगी वो बढ़ेगी तो eccentricity soft की कम होगी यानि की center of bearing and center of soft की distance बीच की जो distance रहेगी वो कम होती जाएगी यह एक reason है जैसे जैसे pressure increase होता है speed increase होती है pressure बढ़ेगा तो यह minimum film thickness की minimum film thickness increase बढ़ेगी और eccentricity कम हो जाएगी दूसरा क्या कारण होता है जैसे जैसे soft way load increase होता है load increase होगा उस बज़े से क्या होगा minimum film thickness घटेगी और eccentricity बढ़ेगी तो यह काफी सारे reason होते हैं कि eccentricity बढ़ सकती है eccentricity घट सकती है अब एक और reason ले लेते हैं क्या होगा जो minimum film thickness है वो भी जादा होगी तो eccentricity कम होगी तो यह काफी सारे reason हो सकते हैं कि speed बढ़ाते हैं load बढ़ाते हैं viscosity जादा है यह फिर temperature यह सब चीजों पर डिपेंड करता है कि minimum film thickness और eccentricity कम होगी यह जादा होगी तो यह कुछ reason मैंने discuss कि eccentricity कम भी हो सकती है और eccentricity जादा भी हो सकती है तो calculate कर लेते हैं formula eccentricity के बारे में यदि हम total distance की बात करें O से outer periphery तक तो यह radius होगी bearing की जिससे मैं R1 से show कर रहा हूं R1 is equal to O से O1 होगा eccentricity plus O1 से R होगा soft की radius यह होती ही minimum thickness कुछ books में इससे H से show करते हैं और कुछ books में इससे H 0 से show करते हैं तो हम H से show कर रहा हैं इसको तो eccentricity का formula हो जाएगा R1 माइनस R माइनस H और eccentricity R1 माइनस R जो होता है उससे बोलते हैं हम radial clearance इसको हम सो करते हैं C1 से minus H और C1 से show करते है radial clearance को और diametral clearance को यान की D1 minus D यान की bearing का diameter minus 6 के diameter को हम सो करते हैं C से और यह होता है diametral clearance C1 होता है radial clearance तो यदि हम इसको C1 को diametral clearance की टम में लिखना चाहे तो यह हो जाएगा C by 2 minus H यह formula हो गया eccentricity को calculate करने के लिए एक दूश्रा टम भी होता है eccentricity ratio eccentricity ratio क्यों होता है eccentricity ratio को हम attitude भी कहते हैं eccentricity ratio का दूश्रा आना मैं attitude में लिख देता हूँ attitude यह eccentricity ratio का दूश्रा नाम है यह इसका formula होता है eccentricity ratio is sorry attitude होता है eccentricity ratio is defined as the ratio of eccentricity to the radial clearance यानि कि eccentricity ratio is defined as the ratio of eccentricity eccentricity का formula होता है c by 2 minus H by c by 2 और यदि हम इसको c1 की टम में लिखना चाहें यानि कि radial clearance की टम में लिखना चाहें तो यह हो जाएगा c1 ठीक यदि हम इसको c by 2 को c by 2 को cancel करते हैं diametral clearance को तो यह हो जाएगा 1 minus 2H by c तो यह formula हो जाता है eccentricity ratio का पहला formula है eccentricity का तो यह दो formula हो जाएगा पहला eccentricity eccentricity depend करते हैं साफ्ट की speed पे साफ्ट के load पे viscosity of lubricant कितनी viscosity है temperature क्या है lubricant का और दूसरा टम होता है eccentricity ratio और उसको हम attitude भी बोलते हैं attitude जो की ratio होता है eccentricity और radial clearance का तो यह बात होता है